Hey guys, welcome to Simply Learn with Raj, myself Raj, and today we are going to learn about something different in uh, series और SERIES कॉन्सेप्ट because uh, जो हम लोग जानते हैं कि SBI PO का जो SERIES पैटर्न है वो समथिंग डिफरेंट आ रहा है। ऐसा नहीं है कि जो पार्टिकुलरली वो पैटर्न फॉलो करते हैं वही पैटर्न आ रहा है। जो रिसेंट के पैटर्न्स हैं उसमें चेंजेस हैं। जो वो प्री जब से शुरू हुआ 15 से 2015 से, तो उसमें 15 16 और सेम पैटर्न जो कि है वो 17 में भी फॉलो करने वाले हैं। तो उसी पैटर्न को देखते हुए उसी हिसाब से आज का जो अपना सेशन है वो सिर्फ SERIES पे बेस्ड है और इसमें हम SERIES को देखेंगे कि SERIES जो है वो कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है। तो आज जो हम क्वेश्चंस करने वाले हैं ये सारे 2015 के क्वेश्चन हैं, अपने 2015 में आ चुके हैं SERIES के क्वेश्चन। और SERIES एक ऐसा चीज़ है जो हमेशा हर जो भी नेक्स्ट सेशन हो या फिर नेक्स्ट एग्ज़ाम हो इसका, उसमें पाँच नंबर तो फिक्स आपका है। अगर आपका परफेक्ट SERIES में परफेक्शन है तो ऑफकोर्स आप मार्क्स गेट कर लेंगे फाइव आउट ऑफ फाइव, वो भी तीन से चार मिनट में एनफ है। तो पाँच मार्क्स अगर तीन से चार मिनट में एप्टीट्यूड में आ रहे हैं तो वो बहुत ही बेटर है। तो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ और क्वेश्चन को करते हैं। आप कॉन्सेप्ट देखिए कि कॉन्सेप्ट कैसे पकड़ा जाता है, इसको सीखिए, ठीक है। तो अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, तो इसमें पहले देखेंगे हम नंबर्स को, तो 17, 19, 25, 37, 87। हेयर हमको जो क्वेश्चन मार्क है ये पता करना है कि क्या आएगा SERIES में। तो अगर ध्यान से देखें SERIES को तो सबसे पहले जब इसकी गैप को देखेंगे तो एक एकदम तुरंत ही मतलब हाई लेवल पे गैपिंग नहीं है, एकदम धी-, कम धीरे धीरे बढ़ रहा है ये, ठीक है। जैसे 17 में अगर डिफरेंस देखें तो 2 का है, प्लस टू का, ओके। फिर 19 से 25 देखें तो प्लस सिक्स का है। सेम जब नेक्स्ट देखें इसमें तो 25 प्लस ट्वेल्व का है। फिर जब इस लेवल पे हमको नहीं पता है, ओके। तो अगर यहाँ पे हम SERIES चेक करें टू सिक्स प्लस ट्वेल्व और इन तीनों में फिर जब हम चेक करेंगे 2 में, 6 में एंड 12 में, तो इनके बीच के जब सेकेंड रो में डिफरेंस देख रहे हैं तो वो डिफरेंस क्या आ रहा है, 4, 6 टू 12 में 8, ओके। तो 2 टू 6 में 4, फिर six to sorry six to twelve पे it mean six, here six, then it will be what. अगर सेम SERIES फॉलो करें तो 2 का गैप यहाँ पे है, फिर 2 का गैप होना चाहिए, it means यहाँ पे सिक्स हो, एट होना चाहिए, 6 के बाद प्लस सिक्स प्लस एट, तो 12 में क्या ऐड हो जाएगा plus eight, it means twelve plus eight, it will be twenty. तो नेक्स्ट अपना नंबर जो होगा 37 में, इसमें क्या ऐड होना चाहिए, क्योंकि दो SERIES में हमने करके देखा तो 37 प्लस 20, it means यहाँ पे अपना क्या आएगा 57।
तो आंसर क्या हो जाएगा, ई। तो ये सिंपल सा सॉल्यूशन है। हमको इसमें अब चेक क्या करना था, पहले तो देखेंगे जो SERIES अपनी बढ़ रही है वो एकदम जो रेज है, इंक्रीमेंट है वो बहुत ज़्यादा है या फिर कम है, किस तरह से चल रहा है। अगर बहुत ज़्यादा एकदम हाई लेवल पे इंक्रीमेंट होता तो ये ज़रूर है कि मल्टीप्लाई केस चल रहा होता, ठीक है। अगर डिक्रीमेंट होता तो डिवाइड केस चल रहा होता। अगर लो लेवल थोड़ा थोड़ा इंक्रीमेंट हो रहा है इट मीन्स कि वहाँ प्लस का काम हो रहा है। अगर डिक्रीमेंट हो रहा है तो उसमें निगेटिव हो रहा है, और अल्टरनेट हो रहा है तो वहाँ पे प्लस माइनस हो रहा है। अब ये चेक करना रहता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो इसका आंसर अपना 57 हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो इसमें अगर SERIES हम चेक करें तो फर्स्ट है अपना 61, सेकंड है 82, थर्ड है 124, then 187, then that is a question mark. हमें ये पता करना है। तो यहाँ अगर गैपिंग देखें तो इनिशियली इतना ज़्यादा भी गैपिंग नहीं है, बट समथिंग इनके बीच का डिफरेंस देख के अगर, अगर गेट किया जाए तो 61 और 82 के बीच में डिफरेंस कितना है, 21 का। देन नेक्स्ट गैप अगर हम देखें तो कितना है, 82 और 24 के बीच में। बिकॉज ऐसे अगर देखा जाए तो मल्टीप्लिकेशन का भी कुछ पता नहीं चल रहा, जब तक आपको गैपिंग नहीं पता चलेगी तो ये पता नहीं चलेगा कि आपका मल्टीप्लिकेशन कितना हाई हो रहा है। बिकॉज इसमें सिंपल देखा जाए तो ऐसा लग रहा है कि 61 टू 82 सम नंबर रिपीटेड हो रहे हैं डायरेक्ट, उसको उसी का मल्टीप्लिकेशन समथिंग चल रहा है। 82 से 24 में देखें तो 4 to 2 then 12 on 8 that will be 42। Then इसका नेक्स्ट देखें तो 7 वन 3 एंड 18 12 6। अगर यहाँ पे अब हम गौर करें तो 21 टू ज़ा 42 इंटू 2, 21 थ्री ज़ा 63 इंटू 3। ओके, तो यहाँ पे 2 का फिर 3 का मल्टीप्लिकेशन चल रहा है किसके, 21 से। देन जब यहाँ पे हमको 63 आया इट मीन्स नेक्स्ट अपना क्या आएगा, 63 प्लस 21, इट मीन्स 21 का 4 टाइम्स। तो क्या हो जाएगा अपना, इसमें ऐड करेंगे हम। ओके, सेम SERIES फॉलो हो रही है, तो 21 का 4 टाइम्स, तो नेक्स्ट जब ऐड करेंगे तो कितना आएगा इसमें, 85 और 84, 84। ओके, देन जब इसको ऐड करेंगे 87 प्लस 4 1, तो 7 प्लस 4 1, 18 8 16 1 271।
सिम नॉर्मली अगर आप जैसे कि एडिशन का केस होता है, बहुत लोग करते हैं कि एक सिंगल सिंगल डिजीज जैसे मैंने अभी किया, अगर आप चाहें तो डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते हैं, eighteen plus eight twenty six, seven plus four eleven, it means one इधर तो टू सेवेंटी वन, सिंपल फास्ट होता है इससे। अगर टू टू जो डिजिट है, दो डिजिट का है, उसको हम एक साथ लेके चले तो उससे फास्ट होता है। अब इसमें SERIES कैसे गेट किया हमने, तो सबसे पहले तो देखा कि डिफरेंस एकदम हाई लेवल पे, मतलब तुरंत रेज नहीं हो रहा, मल्टीप्लिकेशन का केस तो हो नहीं रहा, because अगर मल्टीप्लिकेशन का भी केस होता तो 61 इंटू अगर 2 भी होता तो डायरेक्ट वो 122 हो जाता, तो केस सीधे रेज हो जाते, उस समय पता भी चलता। अगर 300 होता तो भी लगता कि हाँ समथिंग मल्टीप्लाई हो रहा है, बट यहाँ पे अगर देखें तो एक डिफरेंस क्रिएट हो रहा है 21 का, फिर 42 का। अब इसको सेकंड जब रे रो देखते हैं इसका, तो सेकंड रो में हमको पता चलता है कि इसमें गैपिंग कितनी की है, 21 की, then 42, it means 21 के मल्टीप्लिकेशन चल रहा है, 21 1, फिर 2, फिर 3, फिर 4, तो सेम SERIES पता करके आंसर कितना आ गया 84, इसमें ऐड हो जाएगा 187 में, तो जब एडिशन होगा तो आंसर अपना 271, it means A is the answer. Then चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें अगर देखें तो 23 then 30 then 46, देखते ही पता चल रहा है कि समथिंग एडिशन, कुछ तो एडिशन इसमें चल रहा है। ओके, तो अब जैसे अब एडिशन ही चल रहा है, ऑफ कोर्स एडिशन चल रहा है, इसको अब गेट करने के लिए कि SERIES क्या चल रही है, तो इस सबसे सिंपली क्या करेंगे, इसका हम सबका डिफरेंस निकाल लेंगे। ओके, देन 23 और 30 के बीच का डिफरेंस निकालेंगे तो क्या आएगा अपना 7। Okay, then 30 to 46 that will be 16, then 46 to 18 that will be 34, then 80 to this one that will be 61, 4 1 1, yes, 61. अब इनके कोई SERIES हमको पता नहीं चल रहा है कि अभी भी क्या चल रहा है, फिर इनके बीच का डिफरेंस निकालते हैं, 16 7 इट मीन्स 9, फिर इनके बीच का डिफरेंस निकालते हैं तो 18, then 61 and 34 it means 11 7 and then 5 3 तो 27। अगर अब इसको हम गेट करें तो 9 1 जा 9, 9 2 जा 18, 9 3 जा 27, इट मीन्स नेक्स्ट जो इसका होगा वो क्या होगा 36, 9 4 जा 36, और ये ऐड किस में होगा 61 में, और ये 61 वाला किसमें ऐड होगा 141 में। It mean 61 plus 36 plus 141, total कितना हो जाएगा आपका 6 plus 1 7, 6 plus 3 97, it means 97 plus 141। अब एडिशन देखें, बहुत लोग ऐड करेंगे 97 प्लस 141, बट हम लोग यहाँ पे 97 प्लस 141 ना करके हम सीधे 100 प्लस 141 करेंगे, इट मीन्स 241 डायरेक्ट हो जाएगा। अब माइनस थ्री कर देंगे तो 238, तो आंसर अपना क्या आ जाएगा 238।
तो ये अपना आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगर इसमें देखें अब तो यहाँ पे कुछ सोचने वाली बात है कि एकदम लिटिल बहुत ज़्यादा कम हो रहा है। यहाँ पे अगर देखें तो वन का है, फिर यहाँ देखें तो आठ माइनस हो जा रहा है, फिर यहाँ देखें तो नाइन में it means seven, और यहाँ पे नाइनटीन और सेवनटीन, इसमें ट्वेंटी सेवन आ जा रहा है। तो अगर यहाँ पे हम कुछ चेक करें तो क्या हो रहा है, ये निगेटिव में है, फिर यहाँ ये प्लस में है, फिर यहाँ देखें नाइनटीन, तो अगर डिफरेंस इसमें देखें तो आ जा रहा है nine five, it means five nine four sixty four. तो ये कोई SERIES आपको पता चल रहा है क्या? हाँ, ऑफ कोर्स अगर इसे अब मैच किया जाए तो ये वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का cube and this will be four का cube, sorry this will be in minus one ninety nine minus sixty four, that will is one thirty five. तो ये फोर का क्यूब, it means SERIES चल रहा है, अल्टरनेट ही चल रहा है। पहले वन का क्यूब को प्लस किया गया, फिर टू के क्यूब को माइनस किया गया, फिर थ्री के क्यूब को प्लस किया गया, देन फोर के क्यूब को माइनस किया गया। इट मीन्स नेक्स्ट जो अपना होगा क्या होगा, प्लस फाइव क्यूब किया जाएगा। फाइव का क्यूब कितना होता है, वन ट्वेंटी फाइव। और वन ट्वेंटी फाइव किसमें ऐड होगा, वन थर्टी फाइव में। अब यहाँ पे एडिशन देखिए, one thirty five plus twenty five one sixty plus hundred two sixty, it means two sixty will be answer. Simple है, आंसर हमको गेट करना है, एकदम सिंपल है। SERIES मुश्किल से आपको फिफ्टीन सेकेंड का ये SERIES था, पंद्रह सेकेंड बहुत हो गए। सबसे सिंपल, बस आपको देखना है कि SERIES क्या चाह रही है अपनी, क्या इसमें जो इंक्रीमेंट हो रहा है वो कैसे हो रहा है, उसका बस देखना है कि जैसे कि इनिशियल हम चेक करें तो वन आया, फिर एट आया। अब इसमें चेक करेंगे कुछ नहीं समझ में आ रहा तो इसमें कोई सिमिलरिटीज है कि नहीं, क्यूब चेक करेंगे, प्राइम नंबर तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि अल्टरनेट में माइनस प्लस चल रहा है, मल्टीप्लाई तो नहीं है, किसी के मल्टीप्लिकेशन का SERIES नहीं है, स्क्वायर तो नहीं है। तो ये सब जब चेक करेंगे तो ऑफ कोर्स पता चल जाएगा कि क्या पैटर्न है। नेक्स्ट देखते हैं, तो इसमें जो है अपना fourteen, six, five, six point five, twelve. अब देखने से यहाँ पे कुछ नहीं समझ में आ रहा, अगर नॉर्मल जो फर्स्ट लुक में देखा जाए तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, बट अगर गौर किया जाए तो यहाँ पे सिक्स टू ज़ा फोर्टीन का हाफ, नियर अबाउट हाफ है। ओके, तो अगर यहाँ पे चेक करें हम तो इसमें डिफरेंस कितना का है, एट। ओके, बट एट का है, फिर इसमें डिफरेंस कितना है, सिक्स वन, फिर इसमें इंक्रीमेंट, तो कोई SERIES ऐसा बनता दिख नहीं रहा है। और आजकल इसमें जो पैटर्न अगर चेक करें सेकेंड चीज इसमें, तो अगर फोर्टीन का हाफ किया जाए तो होता है seven, it means fourteen into zero point five.
देखिएगा इसमें कैसे फॉलो कर रहा है। 14 into zero point five it means seven minus one equal to six. Okay, then second pattern six into zero point five plus point five one minus one equal to five. Then third pattern five into अब पॉइंट फाइव इंक्रीज कर रहा है तो one point five minus one equal to six point five, because five into one five five और फाइव का हाफ, हाफ कितना होता है two point five, it means seven point five, seven point five minus one six point five. It means अब ये हमको पता चल गया है कि जीरो पॉइंट फाइव के जो मल्टीप्लिकेशन है उसमें हमेशा जीरो पॉइंट फाइव ऐड होता जा रहा है, फिर मल्टीप्लाई हो रहा है नेक्स्ट SERIES में, और माइनस हमेशा वन हो रहा है। तो ये SERIES हमको पता चल गया। तो लास्ट में क्या होगा, ट्वेल्व इंटू कहाँ तक पहुँचे थे हम, फर्स्ट तो सिक्स पॉइंट फाइव होगा, इट मीन्स इसमें कितना का मल्टीप्लाई होगा, इसमें टू का मल्टीप्लाई होगा, और लास्ट वाले में क्या होगा, twelve into two point five minus one, then answer we will get what, twelve, twenty four and six, it means thirty, thirty minus one that will be twenty nine, twenty nine will be answer. Twenty nine इसमें है या ऑफ कोर्स ए। तो देखिए पैटर्न कैसे पता चला। ऑफ कोर्स अगर हम गौर करें तो नियर अबाउट देखें तो सिक्स जो है हाफ लग रहा है इसका, फिर सिक्स जो है फाइव। अगर कभी भी अगर नियर अबाउट अ पैटर्न देखें कि पहले डिक्रीज कर रहा फिर इंक्रीज कर रहा, तो ये पैटर्न जरूर ट्राई करें जीरो पॉइंट फाइव वाली, बिकॉज मैक्सिमम जो आजकल का जो प्री का एग्जामिनेशन है उसमें ये पैटर्न फॉलो किया जा रहा है। एक से दो क्वेश्चन में आपको देखने को मिल जाएगा। अभी मैं आपको सिंडिकेट का एक जो इनके SERIES हुई है सिंडिकेट पीओ की, उसकी मैं SERIES आपको कराऊंगा। उसमें आप देखेंगे कि दो से तीन क्वेश्चन में सेम पैटर्न 0.5 वाली हाफ वाली पैटर्न जो है ये फॉलो की गई है। तो ये अभी जो डिमांड में है और इसके क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जा रहे हैं, तो इस पैटर्न पे आप क्वेश्चन ज़रूर सॉल्व करें। अगर आपको एक और टिप्स है कि अगर आपको सक्सेस पाना है SERIES के ऊपर, पार्टिकुलर SERIES के ऊपर, क्योंकि अभी बात SERIES की हो रही है, तो प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस हैं उसको तो ऑफ कोर्स सॉल्व आउट कर लीजिए और उसमें लुक आउट कीजिए कि कैसे पैटर्न फॉलो कर रही है। दूसरा कुछ नहीं पढ़ना आपको, सिर्फ क्वेश्चंस करने हैं, बिकॉज ये SERIES एक ऐसा टॉपिक है जो सिर्फ प्रैक्टिस से आती है, ना कि कोई ट्रिक से आती है। आपको बस देखना है कि उसमें क्या लग रहा है बस। हाँ, कुछ चीज़ें आपको याद करनी पड़ेंगी, जैसे क्यूब हो गए, स्क्वायर हो गए, ये सब तुरंत तुरंत आपको चेक करना आना चाहिए कि क्यूब का SERIES तो नहीं है, स्क्वायर का SERIES तो नहीं है, प्राइम नंबर का SERIES तो नहीं है। तो ये सब जैसे ही चीज़ें चेक करेंगे आपका जो SERIES है वो ऑटोमेटिकली एकदम सॉल्व आउट हो जाएगा बहुत जल्दी, फिफ्टीन टू थर्टी सेकेंड में। इट मीन्स अगर पांच क्वेश्चन आप अढ़ाई मिनट में करते हैं, तीन मिनट में करते हैं, तो वो बहुत फार मतलब बहुत ही बेटर है।
वो जो 2.5 मिनट्स हैं वो कहीं आप और यूज़ कर सकते हैं। तो इसी के साथ आज का सेशन एंड होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको लगता है कुछ सीखा है आपने तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और एक थम्स अप ज़रूर दें, एक लाइक दें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें इसे। Thank you, have a good day, bye bye.